ये सब पिटेंगे, मुझे कल ही पता लग गया था। पाकिस्तान एनएसजी ने जो है मेरे खिलाफ जो है एफआईआर रजिस्टर्ड करी है। बेटे चूतिया नंदन भोसड़ी प्रसाद, मुझे पाकिस्तान एसपीजी सात सौ छियासी का नंबर मिला हुआ है। तुम्हारी माँ चोट दूँगा मैं बहन के लंडों में असली वाला हूँ। मैं बताता हूँ किस्सा क्या है। किस्सा ये है कि पाकिस्तान एनएसजी से कुछ लोग आए भारत। जब एक फोटो वायरल हुई थी राबी पीरज़ादा की, ठीक है, ये सब फंस गए। इन्होंने ये फोटो वायरल करी सिर्फ मोदी को फेमस करने के लिए। एक गेम था कि मोदी पे जो है पाकिस्तान ने हमले की वो करी है तो मोदी अरे बाप रे बाप इतना, अरे तेरी सुसाइड बॉम्बर जैकेट। मैंने यहां से ट्वीट किया, इनको पता नहीं था कि मैं भारत सरकार एसपीजी हूं शुरू से ना, मैंने कभी सोचा, ड्यूटी करते हुए हम सोचते नहीं है। तो ये कह रहे यार ऐसा है, ऐसा कैसे हो सकता है? बेटे ऐसा है, मेरे दिमाग का एक ऐसा कोना है जिसमें मैं कभी किसी को आने ही नहीं देता, और मेरे दिल का भी एक ऐसा कोना है जिसमें मैं कभी किसी को आने ही नहीं देता। और उसमें आने की बात कहने के बाद अगर कोई धोखा दे ना, उसकी जिंदगी जो है ना कुत्ते से भी बदतर हो जाती है। समझ में आई? आराम से बैठ के सब दिमाग लगा रहे, मैं कहा लगा लो, मैं पढ़ा रहा हूं डेल्टा फोर्स। अब एनएसजी में बैठे हुए वहां से आए और बैठ गए यहाँ, खूब गोलगप्पे चाट पकौड़ी खा रहे आराम से। कह रहे देख लेंगे इस लड़के ने बोल कैसे दिया। बोल वह तेरी मां का भोसड़ा, वहां रह लेता तो पाकिस्तान बचा लेता चूतिए अकबर खान, तेरी आवाज है नहीं ये। ओए अकबर खान, ये जो अपने कुत्ते के बच्चे और कुत्ते पिल्ले लेके आया है ना, इनको अपने पास ही रख। डेल्टा फोर्स पढ़ा रहा हूं मैं, चलो भग जाओ यहां से। डेल्टा फोर्स वाले आप लोग पढ़ो, बाकी सबको बाहर कर दो। आप एक ट्रायंगल बनाओ, इस ट्रायंगल के तीनों कोण कोण 60 डिग्री, जहां ऑपरेशन दिखाना होता है, ठीक है। Point A, point B, point C, बीच में सेंटर कनेक्ट करो डी पॉइंट। डी से क्या होगा? डेल्टा।
आप लोग पॉइंट ए से पॉइंट बी, पॉइंट बी से पॉइंट सी तक स्मूथली रन कर सकें। पेट्रोलिंग एरिया पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, ठीक है, एरिया पेट्रोलिंग समझ में आ गई। इस एरिया को आपको देखना है। हो सकता है गली कूचों की वजह से रास्ता थोड़ा टेढ़ा हो, पर डेल्टा तक पहुँचने के लिए आपके पास तीन रास्ते हमेशा होने चाहिए। लिखो जीरो थ्री, तीन कोने हो गए, ठीक है। यह है डेल्टा फोर्स। अब ये डेल्टा हमेशा इक्वल होना चाहिए, छोटा बड़ा नहीं बनेगा। अगर मैप के ऊपर कॉम्बैट ऑपरेशन दिखाना है, सबसे पहले पॉइंट पकड़ना है। एक डेल्टा जो है सीधा सीधा रख दो उस पर, सिक्सटी डिग्री एंगल। अब चाहे बीच में कुछ भी आ जाए, बिल्डिंग आए चाहे कुछ आए, पॉइंट तय कर लो। Rooftop, sign, battalion, up arrow और लो लो एरो, ध्यान देना। रूफ टॉप से ग्राउंड फ्लोर तक ये कॉम्बैट ऑपरेशन, पैरा एसएफ, जी हाँ, छत से ग्राउंड फ्लोर की तरफ निशान होता है ना हवलदार का, देखा है? हवलदार का निशान देखा है? रैंक मतलब छत से ग्राउंड फ्लोर की तरफ आ सकते हैं वो लोग। अप एरो, ठीक है, ग्राउंड फ्लोर से छत की तरफ कॉम्बैट ऑपरेशन, इसके अलावा नहीं दिखा सकते आप। यूनिट को समझ होनी चाहिए अपने रैंक की, बाकी कोई मायने नहीं रखता, यही रैंक मायने रखते हैं, ठीक है। ये भी हवलदार होते हैं, हाँ से हवलदार।
ठीक है। अब फोर्स सिक्सटी यूनिट सिक्सटी सिक्सटी लिखो, सिक्स ट्रिलियन डेल्टा फोर्स, ठीक है।
पाकिस्तान एनएसजी से राबी पीरज़ादा के वाक्य के बाद, ये राबी पीरज़ादा का वाक्य था का था क्या? It was nothing, it was just to created by Bharatiya Janata Party and Nawaz Sharif and some of the Pakistani officials just to provide fame to Narendra Damodar Das Modi कि नरेंद्र मोदी को एक सुसाइड बॉम्बर की धमकी आ गई, इसलिए राबी पीरज़ादा को पचास हजार करोड़ रुपया देने की बात हुई। जी हां, मीडिया में फेम और बाकी सारी चीजें। मैडम बुरा मत मानना राबी पीरज़ादा जी, आपका ना गलती से जो है ना पाला हितेश से पड़ गया। ये देश मेरा था, है और रहेगा। इस जैसे नेता जो आते जाते हैं ना, गांड पर लात मार के बाहर निकाल देते हैं हम। समझ में आ गई? और नवाज शरीफ गैंग, किस्मत मानियो तेरी लड़की से शादी कर ली मैंने, और तू भी सुन लो ए, राबी पीरज़ादा के बाप, कुतिया की तरह नाली में पड़ी होती कहीं पे। समझ में आ गई? मोदी का पैसा इस देश से बाहर जाए, इसके लिए जरूरी होता है कि भारत से कोई ना कोई जाके पाकिस्तान में मिलके आए। मोदी सिर्फ यह दिखाने के लिए कि देखो जी मैं बात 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 करने नहीं गया, ये सिर्फ पहले गया ये पाकिस्तान नवाज शरीफ से मिला, नवाज शरीफ से मिलने के बाद इसने पैसा तय किया, फिर सऊदी गया और उसका जब वापस आया। जी हां, 2014 के चुनाव में प्रधानमंत्री की शपथ लेते के साथ ही, ताकि इसका पैसा जो है आसानी से भारत से बाहर जा सके। तो बहुत बड़ा अय्याश बन रहा है, हम बताएंगे ना हम है कौन।
हमने पहले ही कह दिया था, ठीक है। यहां पे एक और बात समझ में आती है, डेल्टा फोर्स किसी देश की बपौती नहीं है, ये एक यूनिट है। ऑल ओवर वर्ल्ड में एक पैटर्न पे काम करते हैं ये लोग, ठीक है। ये अपर ट्रायंगल है, लोअर है, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप उधर से देखोगे तो लोअर हो जाएगा, इधर से देखोगे तो अपर हो जाएगा, ठीक है। नहीं समझे? एक सर्कल बनाओ, इसके चारों तरफ कंपास रख के सर्कल क्रिएट करो, परफेक्ट सर्कल बनेगा, समझे? अब ये एरिया सिक्योर करना है, ठीक है। सब जानते हैं एरिया सिक्योर करना किसे कहते हैं और कैसे किया जाता है। राबी पीरज़ादा ने क्या किया, होंगी ये दो चार दस बहनें होंगी, मुझे मैं तो खैर नहीं जानता इतना, ना मैं दिमाग लगाता। मैंने अगर राबी अगर तेरे नाम का कागज भी लेकर अगर जला दिया ना, साफ है तू। मैं कैमरे पे कह रहा हूं, प्रीति मैंने मारी, जिंदा जला दिया था उसको मैंने फरीदाबाद में, और बाद में मैंने चेंज कर दी, अपने शरीर से एक और बना दी, क्योंकि मैं असली वाला हूं। बेवकूफ समझा है मेरे को। आराम से नेहरू राय ने जो है मोदी और बाकी टीम से पैसे की बात कर ली, देखते हैं कितना बड़ा कमांडो है, तो देख लो, और मैं दिखा भी दूंगा तुम्हें ढंग से, पूरी एनएसजी मार दूंगा मैं, नहीं बना देंगे क्या हो गया। Order to create new national security guard, लिखो order in government of India, order to create new national security guards.
in government of India. नहीं चाहिए भाई, गेट आउट, जाओ उतारो, ओए वर्दियां उतारो सबके सब, हथियार रखो, जाओ घर, चलो चलो चलो। बहुत हमारे पास लड़कों की कमी नहीं है, बहुत बढ़िया बढ़िया लड़के सेलेक्ट किए हुए मैंने। चलो चल चल, वर्दी उतारो सब, मानेसर खाली चाहिए मेरे को। ऑल ओवर इंडिया में सारे नेशनल सिक्योरिटी गार्ड जो आज और अभी तक डिप्लॉय हैं, किसी भी पोस्ट पे हो आप लोग, फौरन वर्दी उतारिए और हथियार रखिए। फौरन national security guard, black cat commandos, black cat commandos, national security guard, फौरन तत्काल। और जाइए अपने घर, अपने परिवार के साथ रहिए, वरना क्या फायदा मार मूरते हैं आपको हम। जाइए, सिक्योरिटी फोर्सेस नहीं मारते हम। गेट आउट, गद्दार कहीं के। पाकिस्तान के अकबर खान और एनएसजी के साथ मिलकर दिमाग लगा रहे हो, हैं? आराम से प्रधानमंत्री कार्यालय में बैठ करके तू चाय पिएगा? बेवकूफ समझ रहा है मेरे को? मुसलमान कहीं के। इज्जत हजम नहीं हुई इस हरामजादे को। ठीक है, डेल्टा फोर्स ये बेसिक है आपके लिए, डेल्टा फोर्स आपके लिए बेसिक है ये, ठीक है, ये बेसिक है। डेल्टा फोर्स का मतलब क्या है मैंने आपको समझा दिया। आपका जो निशान डेल्टा होता है क्या होता है मैंने बता दिया। पैरा एसएएफ आपकी यूनिट में दो ही रैंक होते हैं, अप एरो डाउन एरो, ठीक है। लेफ्ट एरो राइट एरो से हमें कोई मतलब नहीं होता है, वो जर्नल, जर्नल कैटेगरी होती है। मिलिट्री जर्नल्स को हम कुछ नहीं समझते। होगा कोई तू हमा, अगर हमारे हथियार और बुलेट्स और वर्दी समय पे नहीं पहुंची, भोजन की छोड़ना, खाने का इंतजाम कर लेते हैं हम लोग, हाथ में हथियार होना चाहिए, ठीक है। तेरे ऐसा मिलिट्री जनरल के ना झापड़ देकर मारते हैं हम खींच के, चल दफा हो यहां से। वी आर ट्रेनर्स, मेरे से बढ़िया ट्रेनर हो तुम लोग, हैं? इधर ओए, male female unit, national security guard, black cat commandos, हथियार रखो, जाओ घर अपने, बीवी बच्चे याद कर रहे होंगे तुम्हें, चलो ए।
16 दिसंबर 2012 रात आठ बजे से नेशनल सिक्योरिटी गार्ड में दोबारा भर्ती शुरू हो रही है। डायरेक्ट भर्ती है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड में। आप अपने नजदीकी पोस्ट ऑफ़िस में पहुंचिए। आपकी हाइट पाँच फुट नौ इंच से ऊपर होनी चाहिए। ये नहीं चाहिए हमारे को आधे पे आधे इकट्ठे कर लिया, चला इल्ले पिल्ले से। चले, मेरी गलती नहीं है अगर तू हाइट में कम है तो। पाँच फुट नौ इंच से ऊपर भर्ती शुरू हो रही है। फ़िज़िकल फिटनेस होनी चाहिए। बाकी ट्रेनिंग के तीन महीने बाद देखेंगे। अगर आप लोग ठीक होंगे तो हम आपकी ट्रेनिंग आगे बढ़ाएँगे। Delta force, national security guard camp संभालिए भारत सरकार में। हमें पता है ना नेशनल सिक्योरिटी गार्ड कैसे बनाते हैं। वहाँ जाके राष्ट्रपति भवन जो हो ना तुम्हारे ये कमांडर, जाके वहाँ से मेडल उठा लेना। दे दो इनका मेडल, जाओ ले ले, बाकी भी ले लो, जाओ वहाँ से मेडल उठा लो, दे देना पैसे वैसे। चलो सैलरी पैकअप करो अपनी, जाओ यहाँ से। ऑल ओवर इंडिया में हर जगह पोस्ट पे से नेशनल सिक्योरिटी गार्ड को तत्काल तत्काल हटने का आदेश जारी किया जाता है। इतना टाइम नहीं है मेरा फालतू बहस करने का, इतना टाइम नहीं है, ठीक है। नेशनल सिक्योरिटी गार्ड यूनिफॉर्म्स दो तरह की हैं आपकी। अब जो नई यूनिट आ रही है delta force, black camouflage light green. जाओ, कौन है यहाँ पे जो बात कर रहे थे मेरे? चलो उठ, चल चल चल, वहाँ से ले लो। ओए, कौन है वहाँ राष्ट्रपति भवन में? खोल रजिस्टर, लिख ले नाम कौन कौन है, दे दे इनको मेडल मुडल। जाओ। आठ आठ पुलिस मेडल जीते हैं मैंने, आठ विशिष्ट सेवा पुलिस मेडल, आठ कीर्ति चक्र, शौर्य चक्र, आठ। सिर्फ़ ट्रेनिंग और स्पीच पे, सिर्फ़ ट्रेनिंग और स्पीच पे जीते हैं मैंने भारत रत्न। समझ में आ गए? और ज़िंदा हूँ मैं, मेरी बराबरी करने चले हैं।
हम्म। आठ आठ पुलिस पुलिस विशिष्ट सेवा मेडल जीतने के बाद ऐसे बंदे से बदतमीजी करोगे तुम? हैं? हो क्या तुम? मुझे कह रहा सुपरवाइज, तुम्हें नहीं सुनाई देता कौन हूँ मैं? घर जाओ। Military reforms on in India. मार दिया इमरान खान हमने। तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई मीडिया को धमकी देने की? मिलिट्री रिफॉर्म्स इन इंडिया। मैंने बात कही, आज तक उनको यह नहीं कहा मैंने। ऑल ओवर वर्ल्ड का पैसे की वजह से इंडियन मीडिया दबा हुआ था, मैंने खरीदा है, फिर भी मैंने कुछ नहीं कहा। दिखाओ दिखाओ, नहीं दिखाओ मत दिखाओ। पर छठे ही पता है किनकी हो रही है, जो बीबीसी में बैठ के भी अपने देश का गुणगान नहीं कर सकते। ऐसों की ज़रूरत नहीं है मेरे को, तुम्हारे लिए ना माइक है ना कैमरा है, जाओ घर, खाओ खेलो कूदो, मार मूर देंगे कोई फ़ायदा नहीं है, फालतू नहीं सुनता। बात करने मेरे से। आराम से एक लिंक निकल आया जी एक, और लिंक पता है क्या था? अकबर खान नाम का एक आदमी था पाकिस्तान एनएसजी में, वहाँ भी ब्लैक यूनिट है, उसे ब्लैक यूनिट बोलते हैं। उसमें था अकबर खान और यहाँ था एक बंदा, उसने अपना नाम बताया नहीं, अमरजीत करम था या क्या था, कोड एके, अरविंद केजरीवाल पक्का पिटेगा। ये था कोड एके, एके सैंतालीस लिखो, 47, 1947 में भारत का दोबारा बंटवारा करवाने के लिए रूस ने एक कोड जारी किया था ए के फोर्टी सेवन, और पूरे विश्व में इंडियन फोर्सेस पे हमला करवाने के लिए ए के फोर्टी सेवन जारी की गई। बेवकूफ समझ रहे हो मेरे को? बस सोचते ही गायब कर दूँगा मैं तुम्हें। तो पाकिस्तान से जो है अकबर खान अपने कुछ कमांडोज के साथ यहाँ पे आया एनएसजी से मीटिंग करने के लिए। अच्छा जी, और मीटिंग करने के बाद जो है भारत की सिक्योरिटी फोर्सेस को धमकी दे रहा है मेरे बारे में, इसकी सप्लाई लाइन रोको। अच्छा जी, हैं? दोनों सगे भाई हैं ये, दोनों सगे भाई हैं सगे।
हाँ जी, एक पाकिस्तान नेशनल सिक्योरिटी गार्ड में और एक इंडियन नेशनल सिक्योरिटी गार्ड में। शायद मैं नहीं जानता पर शायद दोनों सरदार हैं। और उसकी आड़ में भारत में खालिस्तान का प्रोजेक्ट चला रहे हैं। वाह भाई वाह। और हम यहाँ चद्दर तान के सोए हुए हैं। मैंने खुद अंजना ओम कश्यप को फ़ोन करके एक बात कही थी कि अंजना को आप एक मैसेज दे देना बस कि अंजना मैं ठीक हूँ, I am fit and fine. उसके बाद कुछ बचता ही नहीं है। पूछो अंजना ओम कश्यप से। इतना ही बहुत था मेरे लिए। मैंने धमकी नहीं दी उस दिन। और तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई बे? आराम से रवीश कुमार को धमकी देगा तू। और है क्या तू? हाथ में गन खरीद ली तूने, ले ली, अब क्या करेगा? भेजो एसएसबी, मानेसर खाली कराओ, चलो। नहीं नहीं मारना मत, मारना नहीं, जाओ घर जाओ, नहीं तुम्हारी ज़रूरत नहीं हमें। निशान लगा देना हाथ पे, बीड़ी होती है ना, सस्पेंड, बीड़ी बुझा देना हाथ पे सबके। चलो सस्पेंड, गेट आउट। मैं बताता हूँ ना सस्पेंड कैसे करते हैं, तो मेरा खेल ही नहीं पता। गेट आउट। तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई भारत के खिलाफ जाने की? बड़ा बढ़ाता हूँ तेरा राष्ट्रपति प्रधानमंत्री अभी, तू रुक तो सही। चलो कौन कितने कितने किलो बनवाए थे? मेडल कितने बनवाए थे? दे दे, चलो चलो बता यार, अबे बेवकूफ़ समझ रहे हो क्या तुम? Ravi Peerzada was a game just to provide media attention to Narendra Damodar Das Modi. Investigation close. Case Ravi Peerzada, suicide bomber.
पागल समझ रहे हैं? हाँ हाँ और कुछ नहीं था। आराम से दिमाग लगा रहे हमने कुछ नहीं कहा यार। वो कहा, यार, अब सुधर जाएँगे, अब सुधर जाएँगे। मैडम को समझा लिया, मैडम ऐसा है। इमरान खान ने बहुत पहले ही कह दिया था, और आप भी सुन लो मरियम नवाज़ शरीफ जी, बुरा मत मानना। आपके लिए पाकिस्तान में कोई जगह नहीं है। इमरान खान ने अकबर ये अनवर खान इस बात का गवाह है। मेरे को बोला जी, इमरान खान ने कि भाई तू शादी कर ले। निकाह कर, मैंने कहा मैं तो नहीं करता। मुसलमानी से निकाह, वो भी मैं। नहीं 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 तो बोल तो सही कबू ना मैं नहीं करता, मैं अच्छा ठीक है, देखेंगे। मैंने हाँ करी नहीं थी मैडम। बाद में जब आपने अंसा अख्तर ट्विटर हैंडल से मेरे को लाइक भेजा था ना, तब मैंने कहा शादी कर ले और धर्म परिवर्तन चेंज कर ले अपना, वरना भाई तू जहाँ तो वहीं पे रह। साफ़ सीधी बात है। मैं तो नहीं सुनता किसी की। कर लिया तो अच्छी बात है, पर मैं ट्विटर पर बहुत दिन से मॉनिटर कर रहा था। मैंने अगर दोबारा देख लिया ना तो अल्लाह वल्लाह चल्ला गल्ला की प्रैक्टिस करते हुए, मुझे पसंद नहीं है। इतना दिमाग नहीं लगाता मैं। समझ में आ गई ना, ज़िंदगी बहुत बड़ी है, उम्र ही क्या अभी? तैतालीस साल तो उम्र हुई, आज आज चौवालीस पूरा कर गया मैं, forty four four by four, बहुत बहुत लंबी उम्र है मेरी, एक सौ छब्बीस साल देखा हुआ मैंने। मुझे क्या लेना देना है? वो पैसा ना कभी हमने पहुँचने दिया, मैंने कर दिए भारत के बॉर्डर सील, सेंट्रल विजिलेंस से बात करके। विजिलेंस वाले विजिलेंस वालों का काम करने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है, इसलिए हम ना ज़्यादा विजिलेंस वालों के काम में दिमाग नहीं लगाते, काम करते हैं सटीक। उन्होंने क्या करा, बॉर्डर पे विजिलेंस बैठा दी, पैसा इंडिया से बाहर जाएगा कैसे। मैंने एक बात की छूट दे दी, भारत में आप पैसा ला तो सकते हो, ले जा नहीं सकते। इंटरनेशनल लेवल पे विजिलेंस वाले अपने आप संभालेंगे किस देश का कितना पैसा देना है, चिंता छोड़ दो। ये लोग मेरे को समझ रहे कि ट्विटर हैंडल पर सिर्फ़ एक लिखने वाला, चलो यही मान लो, यही मान लो। मुझे बाद में बताया भाई तू अपने अंगूठे पे जो है, मेरे बेटे ने बोला ध्रुव ने, पापा आपके अंगूठे पे क्या निशान बना हुआ है। मैं भी पहले भी खुद भी बैठ के देखता रहता था, तो मेरे को ये जो है ना माइक्रोस्कोप सा लगता था, मैंने है क्या यार ये।
फिर मैंने समझाया इनको, मैं कहा चार से चक्र होता है तिरंगे का, दिखाऊं तिरंगा, ये रहा। सुनो नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, ये वही तिरंगा है जिसको स्मृति जुबिन ईरानी ने कपड़ा मंत्रालय से निकाल के फेंका था। ये देख, देख रहा है? मैं किसी राबी पीरज़ादा का गुलाम नहीं हूं। बाहर में जाए छत्तीस देखिए ऐसी राबी पीरज़ादा, जो मैं जो मेरे देश की सगी नहीं है वो मेरी सगी नहीं है। समझ में आ गई ना बात, खत्म। हम फालतू दिमाग नहीं लगाते। अब ऑल ओवर वर्ल्ड में इस मामले को देखते हुए यह बहुत बड़ा एडवर्टाइजिंग कैंपेन था एक, बहुत लोग इन्वॉल्व रहे होंगे, रहे होंगे भाई साहब। मैं समझ तो पहले ही गया था। मोदी ने एक मैसेज भिजवाया सुपर वॉइस, यार हितेश को बुलाओ ट्विटर पे। मैं ट्विटर पे ज्यादा काम नहीं करता था, दो चार पांच दस दिन में देखा देखा भेजा ट्वीट भेजा। पंद्रह दिन से राबी पीरज़ादा की एक न्यूज चल रही थी। मैं अपना जो है मोबाइल पे ज्यादा कुछ करता पढ़ता रहता था मैं। समझ में आई? अब जब मोदी का मैसेज आया, मैं कहा क्या न्यूज है, मैं देख रहा तो भाई पाकिस्तान से जो है एक लड़की ने मोदी को जो है बम ब्लास्ट में मारने की धमकी दी है। मैंने सिक्योरिटी बढ़ा दी यहां से, जो मुझे बताया गया मैंने लिख दिया। फिर मैंने दिखाया कि मैं हूं भाई साहब असली सिक्योरिटी ऑफिसर, मैं हूं एनएसजी, मैं हूं चौकीदार, तुम कौन अबे? तब इन लोगों ने गेम खेला। राबी पीरज़ादा दिख गई सुंदर, तो एनएसजी के कुछ कमांडो को जो है ना उसके उसमें बहुत ज्यादा जो है चाशनी नजर आ रही थी। क्यों? टमाटर कोड, इमरान खान, कुछ नहीं था यार। राबी पीरज़ादा की बोली लग गई थी। एफजीएम है वो, फीमेल जेनिटल म्यूटिलेटेड, ऐसे ना यूसली भी है, और कोई बात नहीं है। राबी पीरज़ादा की जब पता है, पता नहीं तेरे बाप को भी पता नहीं पता, ठीक है। टमाटर दिखा रहे थे, टमाटर, जी हाँ टमाटर है।
तो यहाँ कुछ इंडियन आर्मी के कमांडो और फ़िल्म इंडस्ट्री के लोग और सलमान खान से सबकी लार टपक गई। मैंने यहाँ से डायलॉग चेप दिया तबीयत का इमरान खान को। भाई ट्विटर पे सैकड़ों हज़ारों लोग ट्वीट करते हैं, मैं भी मैं ही क्यों तुम्हारा कोई दिख रहा था? क्यों करते हो मेरे से सुपर वॉइस में बात? क्योंकि इसका एविडेंस नहीं होता है। इसका एविडेंस नहीं होता है। आप किसी को भी कहोगे ना पागल साबित कर सकते हो, क्यों भाई? मान ली तेरी बात बेल्ट नंबर सारे गलत है, ये अंगूठे पे चा अक्सर कैसे छुपाएगा? हाँ बे, ये रा और चा कैसे छुपाएगा? चा तो मान लिया, रा देखा है कैसे लिखा हुआ, मैं दिखाता हूँ तुम्हारे को आज। ये देखो, ऐसे बना हुआ है और यहाँ पे बना हुआ है ऐसे करके। इसको पूरा देखोगे कि बहुत बड़ा जी बना हुआ है, कैसे? इसे कैसे छुपाओगे बे? हाँ भाई, कह रहे यार ये बेल्ट नंबर तो यार ये पागल हो गया है। अच्छा क्या सा चौकीदार होता है? क्यों भाई? ओए बीजेपी वालों, चौकीदार कैंपेन। मैं भी चौकीदार, मैं तो मेरा नाम है। खेलेगा आईबी में, इंटेलिजेंस में। शपथ लियो जरा। अब कहेंगे, वो कहेगा मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी, तो वहीं रोक दिया। अबे मैं तो उसका नाम है बे, मैंने रखा अपना नाम, मैं खेलियो। क्यों? अब राबी पीरज़ादा के मामले में देखो राबी, रा से राबी, क्यों इसीलिए लेके आए थे राबी? हाँ भाई सीआरपीएफ ले, अब क्या करोगे? रा से रिजर्व खत्म, ऐसे खेल ले।
अब इन्होंने क्या करा, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड मानेसर वालों ने और पाकिस्तान नेशनल सिक्योरिटी गार्ड ने एक गेम खेला। मेरे ट्वीट की कॉपी निकाली सब, देखिए उसने कब क्या लिखा हुआ है। फिर जब मैंने दिल्ली पुलिस को एक कॉल करी तो वहाँ मेरे को यह कहते कि अंगूठे पे टेढ़ी मेढ़ी लकीर है, तेरे तेरे I card पे क्या लिखा है? चर्म रोग। चा से चर्म रोग होता है, चर्म होता है, पता तुझे? रा से रोग होता है, रोग चर्म। लियो जरा पंगे, सोराइसिस किस किसको हुआ? क्यों मरियम नवाज शरीफ? आँख के चारों तरफ़ सोराइसिस हुआ? क्यों राबी पीरज़ादा? सफ़ेद दाग पड़े? हाँ भाई, प्रीति मंडल, सफ़ेद दाग हुए? किस किस को हुए? रामचंद्र नहीं पढ़ो तो रोग चर्म पढ़ लो। क्यों भाई? बताऊँ आप सबके किस्से? आराम से जो है भारत का प्रधानमंत्री कार्यालय मोदी को फेम करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप को मारने की सोची इन्होंने। तो अयोध्या बड़ी छावनी के एक भगोड़े पंडित उमा शंकर शुक्ला ने एसपीजी चेंज करी और डोनाल्ड ट्रंप को मारने के लिए व्हाइट हाउस में सिक्योरिटी गार्ड ने सेफ्टी लॉक हटा दिया गन का, अलाउड नहीं है। उस दिन से, क्योंकि मैं सो के उठूँगा तो उसी समय मेरे को सारी चीज़ें कह रहे इसको याद नहीं रहनी चाहिए, कह रहे इसमें सुपर वॉइस भर दो, मेरा क्या बिगाड़ लोगे, मैं तो कांड करके आ जाता हूँ तब तक। सो के उठते के साथ इस फ़ोन में से नैनो फ्रीक्वेंसी पे, नैनो फ्रीक्वेंसी समझते हो? टाटा नैनो की बात नहीं कर रहा मैं, नैनो फ्रीक्वेंसी ने में वहाँ से माइक पे बात करने लग गए। ये होती है सुपर वॉइस। बेको समझाया मेरे को, एक दिखता एक नहीं दिखता, डायमेंशन गेम है। वर्ल्ड की सबसे खतरनाक किलिंग मेथड को यूज़ किया गया। एक बार आँख खोलने के बाद दिखना और आँख बंद करने के बाद दिखना, अपना नहीं सामने वाले का, और सब देख सकता हूँ।
पाकिस्तान सरकार ने और मोदी में फेम करने के लिए एक बजट का हुआ होगा कुछ पास इनके आपस में। उधर अरविंद केजरीवाल, उधर अरविंद केजरीवाल, आप समझे ही नहीं खेल भाई साहब। भारत में दिल्ली के अंदर अरविंद केजरीवाल और पाकिस्तान में इमरान खान, आवाज़ फाउंडेशन। अब आ जाओ माँ चुदवाने बहन के लोड़ो यहाँ पे। मैंने क्या कहा था कि माँ चुदवानी हो तो यहाँ आओ और नहीं चुदवानी हो तो यहाँ आओ। फोर्ड फोर्ड फाउंडेशन, गाड़ी में इंजन कौन सा है? फोर्ड का। अब क्या करोगे? बड़े प्यार से जो है भारत का प्रधानमंत्री कार्यालय जो है राबी पीरज़ादा को, राबी राबी पीरज़ादा को एक एडवर्टाइजिंग गर्ल के तौर पे इस्तेमाल करता है, पर यहाँ वो फंस गई बेचारी, गले की फांस बन गई है सबके। अब मारने मरने का गेम। क्यों मैडम? तो नरेंद्र दामोदर दास मोदी को मुझे मारना इतना आसान तो लगा नहीं, तो एसपीजी गेम खेलना शुरू किया। खेल ले भाई, हमें भी तो प्रधानमंत्री बनना है। ये बात तो माँ का लौड़ा तेरी बिना माँ चौदह प्रधानमंत्री कैसे बनेंगे अब? अब इकट्ठे करो सबूत इसकी बहन का भोसड़ा मारा, बुला ले जिस मर्ज़ी को, बुला ले। इस माँ के लोड़े ने क्या करा, डोनाल्ड ट्रंप को जो है ना ताजमहल देखने से रोक दिया। तेरी माँ की चूत तेरे बाप ने बनाया था बहन के लंड। लाल किले से लेके जामा मस्जिद ताजमहल सब किराए पे दे रहा पैड़ का लोड़ा नटवर लाल नट्टू गैंग बोना, हाँ कौन था वो? बोनापार्ट ठेंगा। कह रहा इसके अंगूठे पे है ना चाह तो वो तेरी माँ का भोसड़ा मारा बहन के लाउड़े, तेरी माँ की चू, तेरा तेरे पास अंगूठा नहीं है।
मैंने कहा यार सबसे बढ़िया नौकरी कर रहा, मेरा भाई कह रहा नौकरी कर नौकरी कर। मैंने कहा यार प्रधानमंत्री बन जाता हूँ। <laughs> मैं कहा तू कोर्ट में जना री, री, रीडर बना रही हो। <laughs> बनेगा कैसे? तो भाई ऐसा मैंने बहन के लौड़ा मोदी की तो माँ चोद दूँ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, तेरी बहन का नाम सुमन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, तू वासुदेव का लौंडा हो, माँ चुदाने गए बहन के लंड सब, हम तो हम तो तेरी मैयत उठा देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, राबी पीरज़ादा जिंदा रहे ना रहे, इतना सामान तो मैंने इकट्ठा कर ही दिया। उधर डोनाल्ड ट्रंप के लिए मैंने क्लियरेंस दे दी, राबी पीरज़ादा को मैंने अपना आधार कार्ड नंबर दे दिया और रेहाम खान को, अब किसी भी समय मरियम नवाज शरीफ को भी दे दूंगा। तो बेटे ऐसा है, सुन मेरी बात भोसड़ी के, जितने भी चिकने चिकने हो ना, राबी मिली ना मरियम, राबी मिली ना मरियम, सुनते रहो, बनाने दो कोई बढ़िया सा। राबी मिली ना मरियम ना मिली रेहाम, मंडल भाई बैठ के खाए आम और मां चुदवाए जनता खास। नहीं हम तो जनता आम है ना, ये जनता खास है। <laughs> इन बैठ के लौड़ों की पूरा गैंग बना के बैठे हुए, बिपिन रावत, नरवाना, चप भोसड़ी के, इंडियन नेवी और तेरी मां की चूत, खड़ा है वहीं पे, सीढ़ी से उतर, सीढ़ी से चढ़, भागा भोसड़ा मारा बैठ के लौड़ों की। आराम से नेशनल सिक्योरिटी गार्ड मानेसर और पाकिस्तान में बैट बटालियन रेंजर, अरे तेरी मां की चूत बहन के लंडे, नाम कुछ भी रख ले, गांड तेरी हम फिर भी मारेंगे भोसड़ी का, असली वाले हैं। मेरे से कह रहे यार ये एक सिर्फ ट्विटर पर लिखने वाला, हाँ बस इतना ही याद रखियो, ज्यादा ज्यादा अगर कुछ सोच लिया ना तूने तो वैसे ही तेरी गांड फट जाएगी भोसड़ी के। <laughs> बस ट्विटर पर लिखने वाला Hiteshray1 ही याद रखियो। मोदी बड़े प्यार से दिमाग लगा रहा। मैं मेरी बात सुन, मेरा बाप था तेरा जीजा भोसड़ी के मोदी, इससे आगे कुछ बोलूं हैं और समझाऊं कुछ?
और समझाऊं कुछ? तो मैंने कहा, यार, अब प्रधानमंत्री बन जाते बाकी कोई नौकरी क्या करनी? लाइन में सब लगे हुए। मैं चलो हटो बैंड के लंडो साइड हटो। उम्र भी ठीक ठाक है हमारी। तो ये नरवाना, अमिताभ बच्चन सब, चलो राष्ट्रपति भवन, निकाल लो डब्बा निकाल मेडलों का। आ जाओ आ जाओ, आओ आओ आओ। जाओ जाओ जाओ। चूतिया समझ रखा है क्या मुझे? लिख दिया ना order to create new national security guard पूरी फोर्सेस नहीं बनाएँगे, हैं हमारे पास 130 करोड़ में आराम से ढूंढ लेंगे। निकालो इनकी सर्विस बुक सबकी। है हमारे पास। माई पी एम एस पी जी मैंने बनाए हुए। मैंने बनाई माई P M S P G सब कुछ नया एकदम। ढाई हज़ार। ढाई हज़ार एस पी जी कमांडो हैं इसमें। दिखते हैं वो। सीआरपी वालों को ना रातों रात काट के निकल गए थे वो। हैं वो, बिल्कुल है। बिल्कुल है। बहुत बार समझाया इनको मैंने। मैंने अपने लिए बनाई ना माई P M S P G तुम लोग कौन हो? तो मैंने कहा, यार ऐसा है, अब अब इसकी मैयत का सामान इकट्ठा करो। डोनाल्ड ट्रंप इंडिया आ रहा भाई, मान सम्मान की बात है, ताजमहल देखना चाह रहा है तो क्या हो गया? तो क्या हो गया? यहाँ कुछ सरदारों ने माच दुआ ली। हिंदुस्तान टाइम्स में इवांका ट्रंप की एक फ़ोटो जो है, एक सरदार ने बहन के लड़े लोड़े ने मॉर्फ कर दी। हमने उसी दिन हिंदुस्तान हिंदुस्तान टाइम्स वाले तबीयत से पीटे थे। और सरदार की ज़िंदगी, इसकी माँ की चूत बहन के लंड की। सारे सरदार मार देंगे बहन के लंड। सरे आम माफ़ी मांगो, सरे आम। सारे सरदार मार देंगे ऑल ओवर वर्ल्ड में। उसी दिन इवन का इवन का ट्रंप वहाँ शुरू हो गई, मैंने कहा हम यहाँ शुरू हो जाएँगे। अतिथि देवो भव। क्या दिक्कत क्या हो गई? हाँ वे ओए बहन के लंडो, क्या दिक्कत क्या हो गई थी तुम्हें भोसड़ी वालों सरदारों? और छापा किसने था आर्टिकल वो? किसने छपवाया था वो आर्टिकल? है? फुल नेटवर्क मारेंगे, निकालो न्यूज़। नहीं नहीं, वो तो भाई वो तो पेनल्टी तो दस हज़ार करोड़ जो मैंने कही थी वो तो इवन का ट्रंप के पास पहुँच जाएगा पैसा। गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया देगा भाई, बिल्कुल देंगे। Press trust of India PTI वाले देंगे।
पीटीआई वाले देंगे प्रेस ट्रस्ट ऑफ़ इंडिया, आप दोगे भाई साहब। फालतू फ़ोटो कैसे छप गई? यूनाइटेड स्टेट ऑफ़ अमेरिका, ये प्रेसिडेंट की बेटी है वो। तेरी लुगाई के बीएफ बैंड के लोड़े मैंने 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 ना रिलीज़ कराई ना सरदार, नाम बदल दियो मेरा। ढूंढ इस बैंड के लोड़े की लुगाई, इसकी माँ की चूत। चूतिया समझ रहा है। करीना कपूर की बीएफ आई थी ना, है? बहुत बहुत उल्टे दिमाग का आदमी हूँ मैं, बहुत उल्टे दिमाग का। मैं खुद गया उस दिन जीएमआर पे, ट्रंप साहब आने वाले थे। ठीक है, जा करके सारी चीज़ें देख दाख करके मैंने जो है अपना क्लियरेंस दे दी उनको। वहाँ से हम लोगों ने अपना काम स्टार्ट किया, इनके खुजली मच गई। राबी पीरज़ादा बुरा मत मानियो, बात अगर हैसियत की करेगी ना तो हिसाब से बात कर ले तू। अगर दोस्ती करनी है कर ले, दोस्तों में ना हम पैसा और हैसियत नहीं देखते, कौन खर्च कर रहा है हम कभी दिमाग नहीं लगाते, समझ में आई? और अगर हैसियत से बात करेगी तो फिर बाद में मिलियो फिर कभी, समझ में आ गई ना? जिस दिन हमारा दोस्त हमारे से हैसियत में बात करता है ना, उस दिन हमारा दोस्त नहीं रहता, समझ में आई? सबसे पहले फ्रेंड सर्कल है, हम अपने दोस्त के ना कपड़े नहीं देखते। दोस्त हमारा जहां वो बैठा वहां हम बैठे, जो खा रहा हम खा रहे हैं, बीफ खा रहा खा लेंगे भाई, क्या हो गया, पोक खा रहा खा लेंगे यार, क्या हो गया उसमें, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, वो हिंदू है मुसलमान है, दोस्त पहले है, समझ में आई? United State of America is my really my best friend. जिस दिन उन्होंने कहा था ना हाई वैल्यू फ्रेंड है, मैंने उसी दिन कहा था अब सब साइड हो जाओ बेटा, मैं हूँ वो हाई वैल्यू फ्रेंड, कोई बात नहीं, ठीक है। अब खामखा जो है ना पाकिस्तान में समा टीवी, बाकी सब क्या फायदा, तू ना मिली तो, तू ना मिली तो हम फाइटर जेट बन जाएंगे। <laughs> दापटी और इतने इतने बम गिराएंगे ना कि पाकिस्तान भी कहेगा बम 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 बम।
इंसल्ट तो बर्दाश्त कर ही नहीं सकते यार हम। हिंदुस्तान टाइम्स में जब फ़ोटो देखी थी ना, उस दिन मेरा पारा सातवें आसमान पे था। मैं एक एक सरदार ढूंढ के मार दूँगा। ज़्यादा शाना बन रहा है तू। United State of America, Donald Trump की बेटी है वो। तेरी औकात क्या है बे? प्ले बॉय बिठा लो इसे घर परिवार की। पंजाब से उठाओ। माफ़ी मांग। सरेआम, news, media, WhatsApp, Facebook, Twitter, हर जगह पे। और जो तुझे बचाने उतरा, उसकी भी सप्लाई करा देंगे, क्योंकि हम असली वाले हैं। समझ में आई? असली वाले हैं। अब मामला आता है मरियम नवाज़ शरीफ का। तो देखिए मरियम नवाज़ शरीफ जी ऐसा है, हम तो शरीफ है नहीं, ठीक है ना, और पाकिस्तान बचेगा नहीं। यहाँ नेशनल सिक्योरिटी गार्ड खत्म करने का आदेश जारी कर दिया मैंने। पाकिस्तान की उल्टी गिनती शुरू है, समझ में आ गई ना। और वो ऑल ओवर वर्ल्ड में जिसमें दम हो ना, वो हमारे और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के गुस्से से बच के दिखा दे। हम लोग बहुत गुस्से में हैं। मैंने सब कुछ ना जे एस आर सिक्योरिटीज़ का United State of America Delta Force को दे दिया था। समझ में आई? नहीं समझ में आई? बस अपनी अपनी बचा लो, बार बार समझा रहा हूँ, समझ में आ रही है? कहीं ऐसा ना हो कि कहीं कुछ ज़्यादा ही दिक्कत में आ जाओ। मैंने बहुत पहले समझाया इनको, भाई देख राबी पीरज़ादा ऐसा है, तू एक है या दो है या चार है, मुझे उससे कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। अगर कंटिन्यूसली तेरी प्रैक्टिस सेम रही तो तू पछताएगी। मैं ये नहीं कह रहा कि तू मेरे साथ आएगी तो तू नहीं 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 नहीं, मैंने तुझे तेरा भविष्य बता दिया है, मैं साफ कह रहा हूँ। और मैंने भी पता है क्या, तुझे ही सब्जेक्ट बनाया, समझ में आई? तुमने मुझे टारगेट करने के लिए सब्जेक्ट यूज चूज किया था ना, मैंने तुम्हें बना लिया।
समझ में आ रही है नहीं समझ में आ रही? हाँ। और बात सुनो दिल्ली पुलिस वालों, खाकी के लिए क्यों लड़ रहे हो? क्यों दिमाग लगा रहे हो? नहीं समझ में आई? देखना क्या किया मैंने। Order to create new national security guard. हाँ, पंद्रह दिसंबर तक सब सस्पेंड है। ऑर्डर टू सस्पेंड, हाँ, एंड टर्मिनेट पैरा एसएफ। चिंता छोड़ दे। Marcos SWAT, order to create new para SAF, new Marcos, new SWAT, new CRPF, new CISF, new CRP, new Delhi police. New Delhi जगह का नाम नहीं बता रहा हूँ, मतलब पूरी तरह नई। सब घर जाओ। देखता हूँ ना कौन मारता है किसको। नहीं चाहिए ना मुझे तुम्हारे जैसे, जो मुझे नहीं पहचानता वो नहीं चाहिए मुझे सिस्टम में। पैसा कहाँ है मेरा? कितने दिन हो गए जांच में? मेरा डेबिट कार्ड कैसे खोया वे? Global citizen debit card, Bharat सरकार का जो डेबिट कार्ड था अनलिमिटेड, कैसे खोया मेरा? बिना मेरे पास पहुंचे वहां कैसे रह, रह गया वो? हाँ भाई, डिपार्टमेंट ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म की फाइल में किसने लिखा था बे? हाँ, कैसे कैसे वो आ रहा है वहां से लेटर बार बार? क्या लिखा था फाइल में? हाँ, क्या बात हो गई है? पहचाना नहीं मेरे को? पहचान लेना अब। हम तो भाई ऐसा है, अब एक एक सरदार ढूंढ के मार देंगे। हिम्मत कैसे हो गई बे? हैं?
United State of America army को छूट है मेरी पूरी असेट का इस्तेमाल करने का। ऑल ओवर वर्ल्ड से सारे मेरे बैंक अकाउंटों को हटा करके यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को दिया जाता है, सब जगह से। सेंट्रल विजिलेंस का नाम सुना है? केंद्रीय सतर्कता आयोग। सतर्कता बरत रहा हूं ना, ताकि तुम्हारे जैसे जो सपोले हैं ना, दोबारा इस देश को नुकसान ना पहुंचा सके। हम्म? कोई तो वजह होगी। हाँ, न्यू पुलिस डिपार्टमेंट सब कुछ नया बनाएंगे। इंटरपोल, इट्स योर ड्यूटी. पैसा बोलो कितना चाहिए? भारत में पूरी नई सिक्योरिटी फोर्सेस वगैरह सब बनाने का। जाओ ऑफ, सब खाली करो ऑफिसेस। हाँ, पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम नया बनेगा। पोस्ट, डाक विभाग वगैरह सब। जाओ घर जाओ अपने अपने। पच्चीस दिन के लिए फुल लॉकडाउन है। सिर्फ सब्जी मंडियां वगैरह खुली रहेंगी और जरूरत की सप्लाई और दवाई की दुकानें सप्लाई, और वो भी जो है दवाई की दुकानें जो है ना, हाँ, और एम्बुलेंसेस, बस यही चलेंगे और कुछ नहीं चलेगा। civil defense एक्टिवेट करो भाई भारत में। हाँ, civil defense एक्टिवेट करो। सारी फोर्सेस सस्पेंड की जाती है भारत में तत्काल। बहुत बकवास सुन ली इनकी मैंने। हूँ भाई, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हूँ यार, थ्री सेवन सिक्स जीरो हूँ हूँ नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हूँ भाई, मुझे पता है ना भारत की सुरक्षा के लिए क्या जरूरी है। इन माँ के लोड़ों का क्या है, भोसड़ी के फिर जा करके भोसड़ी के वहां गांड मरा के आ जाएंगे बहन के लंडे। भारत में तत्काल civil defense, नागरिक सुरक्षा को एक्टिवेट किया जाता है। Civil defence all rank are activated. हैं हम लोग हैं भाई, नागरिक सुरक्षा के लिए हम बैठे हैं ना। हथियार वगैरह सब माल खाने में जमा कराओगे? हाँ चलो, पुलिस वुलिस सब, गाड़ी वाड़ी सब चलो जमा कराओ। हाँ हाँ चलो चलो, बहुत हो गया। और सुनो civil defense वालों, हाँ कुछ नहीं भी हो I card जेब में रख लेना, नहीं तो वहां पहुंचो ऑफिस में। नहीं civil defense में भर्ती नहीं होगी अभी, नहीं civil defense में कोई भर्ती नहीं होगी। और civil defense वाले देखेंगे एनडीआरएफ, एनडीआरएफ अपने आप में कुछ भी नहीं है, civil defense है। हैं यार हम लोग हैं अभी, अभी हम जिंदा हैं यार, क्या बात कर दी। बहुत दे, बहुत देख लिया आपको, मैंने मौका दिया, मैंने civil defense तक सस्पेंड करी है। सब लोग ड्यूटी पे आओ। हाँ civil defense ऑफिस पहुंचो अपने नजदीकी। चलो भाई प्यार से, कोई बकवास नहीं चाहिए, कोई बकवास नहीं चाहिए। पुलिस, सारे पुलिस रैंक सब सस्पेंड, भारत में पूरी सिक्योरिटी फोर्सेस सस्पेंड की जाती है। नागरिक सुरक्षा ना हम सुनेंगे ही नहीं भाई साहब, नहीं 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 ना, तुम्हारा क्या भरोसा है। <laughs> तुम तो फिर अकबर खान जैसे से जाकर के फिर, फिर टाइप कर लोगे। <laughs> क्यों भाई, है या नहीं है? फिर तुम पानी, पीने का पानी में जहर मिलाने लग जाओ, है सही है नहीं है? फिर पता नहीं कब I S I S बुला लो। है हमारे पास है, सब है, कमांडो वमांडो सब है, सब है, सब है, अमांडो कमांडो पमांडो चमांडो सब है, लमांडो फमांडो। <laughs> चलो घर जाओ। हाँ सारी सिक्योरिटी फोर्स है पूरी, इंडियन आर्मी एयरफोर्स सब सस्पेंड है, जाओ घर जाओ। civil defense आप लोग जो है क्या कहते हैं डेल्टा फोर्स से स्पेशल मीटिंग कीजिए। हाँ बाकी चीजें आप लोग कीजिए। सारे रैंक एक्टिवेट है, अगर आपके पास यूनिफॉर्म नहीं भी है ना कोई बात नहीं, वहां पे जाकर के एक पर्ची साइन करा लीजिए। नहीं भर्ती बंद है civil defense में, अब तक जो भर्ती हो चुकी है हो चुकी है, कोई रिन्यूअल नहीं है, ठीक है। अब बेसिक ड्यूटी संभालिए आप लोग। सीनियर रैंक्स आप बाकी सारी पोस्ट संभालिए, जरूरत की चीजें जो है ना सारी, इनका क्या भरोसा है, तो फिर कोविड जैसी बीमारी उठा लाएंगे। <laughs> बताओ यार, हाँ civil defense आपको भारत में किसी को भी गिरफ़्तार करने का अधिकार प्राप्त है। मैं चौदह छह सौ इक्यासी, Delhi civil defence, president of India three seven six zero, prime minister office three two six zero, prime minister of India, national security adviser to India and national security adviser to USA, United State of America, Hitesh Mandal. जाओ घर जाओ, चलो बाइक भेजो, चलो। <laughs> अरे क्या भरोसा, पता नहीं कब कहाँ से कौन सी लौंडिया उठा लो। <laughs> जाओ बेटा घर जाओ, शादी नहीं हो कर लो, जाओ। <laughs> जाओ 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 जाओ। <laughs> civil defence, हाँ हाँ, हाँ, अगर किसी के पास यूनिफॉर्म वगैरह ना हो वहाँ बात कर लो आप, वहाँ साहब लोगों को बोलो civil defense की यूनिफॉर्म ऑर्डर करेंगे और जितनी जितनी चाहिए वो वर्ल्ड बैंक से हो जाएगा, उसे बजट उसकी चिंता छोड़ दो। ओए हाँ वो अपने आप बात कर लेंगे। इनका क्या भरोसा है, वहाँ से कभी वुहान से कभी कभी प्लेग और कभी क्या कहते हैं तुम्हारा ओमिक्रॉन, पता नहीं कौन कौन से वायरस लेके आ रहे। अच्छा जी, ऐसा भी होता है, पता नहीं यार, हमें तो नहीं पता था। जाओ यार, पूरा मान सम्मान के साथ जो है ना वो लाइन लगा लो राष्ट्रपति भवन पे, निकाल लो डब्बे में। आ जाओ आ जाओ, अब वहाँ खड़ा हो, इसको इसको ले जा, खड़े कोई वहाँ सीपीडब्ल्यू वाला कोई चलो वहाँ गेट में खड़ा हो जाएगा, आओ आओ। नहीं नहीं बहुत हो गया, नहीं ऑर्डर चेंज नहीं होने वाला। अगले आदेश तक, जब तक भारत में पूरी सिक्योरिटी फोर्सेस पूरी तरह नई नहीं बना दी जाती, कर दिया वो तो बॉम्बिंग जारी रहेगी, ठीक है ना। सारी सिक्योरिटी फोर्सेस सस्पेंड की जाती है, सस्पेंड एंड टर्मिनेट। बहुत आसान काम है। आज ड्यूटी आप लोग जो है आराम से फ्रेश होकर के अपने अपने ऑफिस में जाकर के रिपोर्ट कर लीजिए, कोई बात नहीं, रिन्यूअल है नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता। I card है आपके पास? नहीं तो वहाँ पे एनरोलमेंट नंबर तो होगा ना, ढूंढ लेना, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। अब ब्रश व्रश कर लेना, नहीं भी किया तो <laughs> है इसमें ऐसे ही होता है। ठीक है? और थोड़ा टाइम लगेगा। हाँ रेजिस्टेंस नहीं चाहिए। ठीक है? नहीं नहीं भाई, देखो, मौका सबको देना चाहिए ना भाई, हमने तो सबको मौका दिया। पर नहीं माने ना ये फाइनली और civil defense किस लिए बनाई गई थी भाई साहब? इसी समय के लिए बनाई जाती है। ऐसे ही समय के लिए civil defense बनाई जाती है। पूरे विश्व में civil defense बनाने का उद्देश्य यही था। कोई बात नहीं, हो गए आप, आप आपको सेवानिवृत्ति दी जाती है। बाकी सबको सेवानिवृत्ति दी जाती है, जाइए। हाँ हाँ बहुत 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 मान सम्मान, बहुत प्यार आपको। पूछिए, जाइए। <laughs> You all are retired. वो मैं रा, रा, रा से रिटायर्ड मैं दूँगा ना तुम्हारे को। रिजेक्टेड। ज्यादा दिमाग लेके पैदा हो गए क्या? जाओ चलो ए। कभी यहाँ फेडरल बना रहे, कभी वहाँ मानेसर एनएसजी में पगला गए हैं क्या ये? नहीं नहीं, वो हम लोग देख लेंगे सर, civil defense हमारे पास सब पूरा पैटर्न होता है, हम, हम देश बना लेंगे, चिंता मत करो, हम civil defense वाले हैं। हमारा काम ही नागरिक सुरक्षा है। हमें, हम भाई, हमें नागरिकों की सुरक्षा चाहिए ना।